सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में अनुच्छेद पैंतीस ए पर होने वाली सुनवाई से ठीक पहले अलगाववादियों ने Kashmir में बंद का ऐलान किया। उससे पहले ही सुरक्षा बलों ने दो दिन पहले ही यासिन मलिक को गिरफ़्तार कर लिया। कई जमात इस्लामी नेता भी पकड़े गए हैं। इसे लेकर भी अलगाववादियों ने प्रदर्शन की तैयारी की है। इन सब के बीच सुरक्षा बलों ने तमाम इलाकों में पहरा बढ़ा दिया है। पहले पुलवामा हमला और अब अलगाववादियों के बंद के ऐलान के बाद ज़बरदस्त सुरक्षा है। srinagar में सभी दुकानें बंद हैं, सड़कों पर गाड़ियाँ नहीं दिख रही। पुलवामा हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव की स्थिति व्याप्त है। घाटी में तनाव और बंद के दौरान किसी भी प्रकार की दुर्घटना से बचने के लिए भारी संख्या में जवानों की तैयारी की गई है। पूरे srinagar में धारा 144 लागू कर दी गई है और कई इलाकों में इंटरनेट सेवा को बंद कर दिया गया है। हालाँकि गृह मंत्रालय ने अतिरिक्त बलों की तैनाती को चुनाव पूर्व तैयारी से संबद्ध एक नियमित अभ्यास बताया है।
Kashmir में कुछ हुर्रियत नेताओं और जमात इस्लामी के कई कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी के बाद आज हुर्रियत ने बंद का आह्वान किया है। srinagar में हम इस वक्त लाल चौक में खड़े हैं और यहाँ पर बंद का अंदाज़ा हो सकता है। सभी दुकानें बंद है और यहाँ तक कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो सड़कों से गायब है। तनाव की स्थिति शुक्रवार से ही Kashmir में बनी थी और कल उन्होंने तूल तब पकड़ा जब srinagar के पेट्रोल पंपों के बाहर और राशन के दुकानों के बाहर लंबी लंबी कतारें देखी गई और लोग सामान इकट्ठा करते नजर आए। उस बीच सोमवार को जो 35 ए पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है उसको लेकर भी कई बातें और कई अफवाहें उड़ रही है और यहाँ तक कि तनाव की स्थिति पूरे जम्मू Kashmir में, खासतौर से Kashmir में बनी हुई है। सौ जो पैरामिलिट्री फोर्सेस की कंपनियां हैं उनको भी Kashmir में तैनात किया गया है और हम चौकस सुरक्षा बंदोबस्त पूरे Kashmir में, खासतौर से srinagar शहर में देख रहे हैं और यहाँ पर कई इलाकों में आवाजाही पर रोक भी है और धारा 144 को पूरे srinagar शहर में लगा दिया गया है ताकि किसी तरह की तनाव की स्थिति से निपटा जाए।
पिछले दिनों जम्मू Kashmir के पुलवामा में हुए आतंकवादी हमले में सीआरपीएफ के 40 जवानों की शहादत के बाद केंद्र सरकार ने srinagar में 14 साल के बाद BSF को तैनात किया है। अधिकारियों ने बताया है कि केंद्र सरकार द्वारा तैनात की गई अर्धसैनिक बलों की 100 कंपनियों में 45 कंपनियाँ सीआरपीएफ से हैं, जबकि BSF से 35 और एसएसबी तथा आईटीबीपी से 10-10 कंपनियाँ हैं। 14 साल के बाद घाटी में BSF की तैनाती की गई है। इससे पहले 2016 में फैली अशांति के वक्त BSF को एक हफ़्ते के लिए Kashmir में तैनात किया गया था। हालाँकि इस तैनाती के फैसले को तुरंत वापस ले लिया गया था। srinagar में चार और बडगाम ज़िले में एक जगह BSF के जवानों को तैनात किया गया है। इस कदम का मकसद जम्मू Kashmir में कानून व्यवस्था दुरुस्त करना और शांति बनाए रखना है, जिससे घाटी में तनाव की स्थिति से बचा जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.